बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, 1 degree, 3 job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
नमस्कार, Nagpur हलचल में आप सभी का स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur के विविध हलचल पर।
हाल ही में मंगलवारी एसोसिएशन बजाज विंग Nagpur की ओर से मध्य Nagpur संजय गांधी निराधार अनुदान शासकीय समिति के नवनियुक्त अध्यक्ष जुल्फिकार अहमद भुट्टो का सत्कार किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता संस्था के अध्यक्ष नूर अली ने की। इस अवसर पर एसोसिएशन के सचिव किशन बजाज ने भुट्टो को शॉल से तथा एडवोकेट काजी ने पुष्पगुच्छ देकर सत्कार किया। इस अवसर पर प्रमुख रूप से CA Kapil Bari, CA PC Jain, advocate Bhushan Chandani, Santosh Kothari, Shriram Purohit, Moish भाई ने भी पुष्पगुच्छ देकर भुट्टो का सत्कार किया और आगे के कार्यों के लिए शुभकामनाएं दी। Nagpur मेट्रो के एक बार फिर देश का सबसे लोकप्रिय सरकारी कार्यालय साबित हुआ है। Nagpur मेट्रो के फेसबुक फॉलोअर्स की संख्या शनिवार को साढ़े छह लाख तक पहुंच गई। मंगलवार तक पुणे मेट्रो रेल परियोजना के फेसबुक फॉलोअर्स की संख्या छह लाख बीस हजार और महामेट्रो के बारह लाख सत्तर हजार कुल फॉलोअर्स दर्ज हुए हैं। Nagpur मेट्रो परियोजना का फेसबुक पेज देश भर के सभी सरकारी विभागों में सबसे ज्यादा फॉलोअर्स के साथ नंबर 1 बन गया है। 6 अप्रैल 2020 को Nagpur मेट्रो रेल के फेसबुक फॉलोअर्स की संख्या साढ़े पाँच लाख थी और वह फेसबुक पेज 2015 में लॉन्च किया गया था। हर साल 1 लाख फॉलोअर्स की वृद्धि हो रही है। महामेट्रो के फेसबुक पेज पर परियोजना के बारे में नागरिकों को लगातार अपडेट किया जाता है। परियोजना का निर्माण, स्टेशनों की वास्तुकला से संबंधित जानकारी, बाहरी आंतरिक सजावट, परियोजना से संबंधित तकनीकी जानकारी, मशीनरी की जानकारी, कार्य की आकर्षक तस्वीरें इस पेज पर शेयर की जाती है। Nagpur मेट्रो के फेसबुक पेज पर हर हफ्ते 3 लाख से ज्यादा लोग विजिट करते हैं और करीब 70,000 लोग फेसबुक पोस्ट को लाइक और कमेंट करते हैं।
इंटेक nagpur चैप्टर ने Tulsiram Gaikwad Patil college of architecture Nagpur के छात्रों के लिए रुक्मिणी मंदिर परिसर महल nagpur में हेरिटेज वॉक का आयोजन किया। यह वॉक केवल 20 छात्रों की भौतिक उपस्थिति के साथ आयोजित किया गया था और बाकी डिजिटल माध्यम से वस्तुतः इसमें भाग ले रहे थे। सह संयोजक आर नितिका एस रामानी ने वॉक का मार्गदर्शन किया और इतिहास, निर्माण की शैली, वास्तुकला, मूर्तियां, विवरण, सामग्री और मंदिर की विशेषताओं पर विस्तार से सभी शामिल उत्सुक व्यक्तियों को जानकारी दी। रुक्मिणी मंदिर परिसर में भगवान शिव और भगवान लक्ष्मी नारायण से संबंधित दो तीर्थ स्थल है। साथ ही गणेश, हनुमान और गरुड़ जल निकायों और बरद्वार के उप मंदिर है। मंदिर परिसर राजे रघुजी द्वितीय द्वारा बनाया गया था और यह nagpur के सबसे खूबसूरत मंदिरों में से एक है। स्थापत्य शैली और विभिन्न सामग्रियों का संयोजन nagpur में मंदिर वास्तुकला का प्रतीक है। इंटेक nagpur चैप्टर और डीजीपीसीए इस विरासत परिसर के दस्तावेजीकरण और संरक्षण के लिए तत्पर है। रेल स्वच्छता पखवाड़ा सप्ताह के छठे दिन को दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे nagpur मंडल द्वारा स्वच्छ ट्रेन थीम के अंतर्गत मंडल रेल प्रबंधक मनिंदर उप्पल nagpur के नेतृत्व में nagpur मंडल से गुजरने वाली रेलगाड़ियों में नामित अधिकारियों द्वारा निरीक्षण किया गया। उनके द्वारा रेलगाड़ियों में स्वच्छता का स्तर, रेलगाड़ियों के खान पान यान की साफ सफाई एवं रेलगाड़ियों के भीतर एवं बाहर की सफाई पर विशेष ध्यान दिया गया था। स्वच्छता से संबंधित शिकायतों पर विशेष नजर रखी गई। ऑन बोर्ड रेलवे कर्मचारियों को रेलगाड़ियों में स्वच्छता रखने हेतु निर्देश भी दिए गए। इस अभियान के दौरान रेलगाड़ियों में अधिकारियों ने यात्रियों से रूबरू होकर रेलगाड़ियों में सफाई तथा उपलब्ध रेल सुविधाओं के बारे में जानकारी ली। साथ ही स्वच्छता के प्रति जागरूक रहने एवं प्रशासक को सहयोग देने की अपील भी की गई। हिंगना तालुका में डिगडोह जिला परिषद सर्कल से भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा के प्रणीत युवा वॉरियर्स के कई कार्यकर्ता एनसीपी नेता पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग, पूर्व विधायक विजय घोड़मारे पाटिल की उपस्थिति में और डिगडोह ग्राम पंचायत सदस्य राहुल पांडे के नेतृत्व में राकापा में शामिल हो गए। प्रवेश करने वालों में शिवशंकर चतुर्वेदी, मयंक कोटगुले, राहुल कोइरे, अजय प्रधान, शानू पांडे, लकी कड़वे, विजय चौधरी, आकाश गिरी, आशीष सिंह, जप्पी सिंह, समेक नागदेव, स्वतंत्र पांडे और अन्य पूर्व भाजयुमो कार्यकर्ता एवं पदाधिकारीगण शामिल हैं। पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग और पूर्व विधायक विजय घोड़मारे पाटिल ने पार्टी का दुपट्टा पहनाकर इन नए कार्यकर्ताओं का स्वागत किया। इस अवसर पर राकापा महिला जिला उपाध्यक्ष रश्मि कोटगुले, रमेश सिंह राजपूत, पूर्व अध्यक्ष रेखा कलस्कर, पूर्व सरपंच विजय मेश्राम, उमेश सिंह राजपूत, सुधाकर राड़के, प्रदीप कोटगुले, राम सपकाल, सूरज लाल बोपचे, योगेश नरवाड़े, भवानी शर्मा, सोमेश सासाने, लकी सिंह, नीरज पयासी आदि मुख्य रूप से उपस्थित थे।
भारतीय वन सेवा के उपसंचालक अभिजीत वाइकोस का इतवारी शहीद चौक स्थित श्री पार्श्व प्रभु दिगंबर सैतवाल जैन मंदिर संस्था के कार्यालय में सम्मान किया। वाइकोस एक दिवसीय Nagpur दौरे पर पधारे थे। अध्यक्ष दिलीप शिवणकर, महामंत्री दिलीप राखे, नितिन नखाते ने पुष्पगुच्छ, धर्म दुपट्टा, श्रीफल देकर सत्कार किया। सत्कार के जवाब में अभिजीत वाइकोस ने कहा, मैं समाज के कार्यों में सहयोग करता रहूंगा। कार्यक्रम का संचालन नितिन नखाते ने किया। कार्यक्रम में सुधीर सिनगारे, प्रभाकर डाखोरे, विनोद श्रावणे, दिलीप उबाले, विनय सावलकर, नरेश मचाले, राजेंद्र पिंजरकर, यश नखाते, वैभव भागवतकर, दर्शन नखाते, कुणाल पिंजरकर आदि उपस्थित थे। मीडिया की छवि एवं जीवन यथार्थ परिधि की महिलाओं के विशेष संदर्भ में विषय पर भारतीय सामाजिक अनुसंधान परिषद नई दिल्ली द्वारा प्रायोजित अनुसंधान परियोजना के अंतर्गत महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय के स्त्री अध्ययन विभाग की associate professor doctor Supriya Pathak की ओर से तैयार रिपोर्ट की प्रति उन्होंने विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल को सौंपी है। इस अवसर पर प्रति कुलपति प्रोफेसर चंद्रकांत रागिट, कुल सचिव कादर नवाज खान आदि उपस्थित थे। परियोजना की मुख्य अन्वेषक डॉक्टर सुप्रिया पाठक ने इस शोध के अंतर्गत स्त्रियों के शरीर, यौनिकता, सामाजिक भूमिकाओं, समाज के उनके आर्थिक और वित्तीय योगदान, पारिवारिक कामकाज, राजनीतिक सांस्कृतिक भागीदारी सहित जीवन के प्रमुख पहलुओं को अन्वेषित किया है। उन्होंने प्रस्तुत शोध के अंतर्गत परिधि की महिलाओं की मीडिया जनित सामग्री की छवि को उद्घोषित करने की दृष्टि से विश्लेषण किया और वास्तविक जीवन की कथाओं के साथ सहसंबंधित करने का प्रयास किया है। शोध के प्रथम चरण में धारावाहिक विज्ञापन वेब सीरीज में प्रस्तुत कथानकों एवं चरित्रों का विश्लेषण किया गया तथा दूसरे चरण में क्षेत्रगत अनुभवों, साक्षात्कारों, समूह चर्चा तथा चयनित क्षेत्र के सहभागी अवलोकन के द्वारा स्त्री जीवन के सामाजिक आर्थिक यथार्थ का विश्लेषण किया है। मंगलवार को करीब दो घंटे तक हुई धुआंधार बारिश से शहर के कई इलाकों में जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। शहर के कई निचले इलाकों में पानी जमा होकर रह गया। खासकर बेजनबाग की सड़कों पर काफी पानी जमा हो गया था। यहाँ के गुरु हरिकिशन पब्लिक स्कूल में भी कमर तक पानी भर गया था। परिसर के पास से बहने वाला नाला सकरा होने की वजह से उसका पानी उफन कर स्कूल परिसर में भी भर गया। इतना ही नहीं, स्कूल के साथ साथ नाले के निकट स्थित घरों में भी काफी पानी भर गया था, जिससे घरों में रखे सामान को काफी नुकसान पहुंचा, जिससे नागरिकों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा।
पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत के सुझाव के अनुसार मंगलवार को जिले के 330 केंद्रों पर महिलाओं के लिए विशेष टीकाकरण अभियान चलाया गया। इस अभियान को जिले में जबरदस्त प्रतिसाद मिला और शाम पाँच बजे तक बाईस हजार से भी ज्यादा महिलाओं का टीकाकरण किया गया। टीकाकरण अभियान में यह एक उपलब्धि हासिल हुई है। नारी शक्ति को कोरोना से बचाने की जरूरत है, इस लिहाज से ये टीकाकरण अभियान काफी सफल रहा है। अभियान का उद्देश्य महिलाओं के जीवन को सुरक्षित बनाना है, क्योंकि पुरुषों की तुलना में महिलाओं के टीकाकरण की संभावना कम होती है और तीसरी लहर में खासकर छोटे बच्चों पर कोरोना वायरस का विशेष प्रभाव पड़ने वाला है। यह अभियान nagpur शहर के एक सौ छियासठ टीकाकरण केंद्रों में चलाया गया। मनपा क्षेत्र के अंतर्गत बारह हजार तीन सौ तिरसठ महिलाओं और ग्रामीण क्षेत्रों में नौ हजार आठ सौ सड़सठ महिलाओं का टीकाकरण किया गया। इस अभियान में गर्भवती महिलाओं का विशेष प्रतिसाद मिला। इस विशेष टीकाकरण अभियान को लेकर पालक मंत्री नितिन राउत की अध्यक्षता में हुई बैठक में संभागायुक्त प्राजक्ता लवंगारे वर्मा, जिलाधिकारी विमला आर, nagpur महानगर पालिका आयुक्त राधाकृष्णन बी आदि ने अभियान के क्रियान्वयन के बारे में सटीक आयोजन किया था। केवल महिलाओं के लिए आयोजित विशेष टीकाकरण अभियान के दौरान मनपा क्षेत्र के 155 केंद्रों पर टीकाकरण किया गया। इस अभियान की स्थिति का अवलोकन करने महापौर दयाशंकर तिवारी ने शहर के कुछ टीकाकरण केंद्रों का दौरा किया और टीकाकरण व्यवस्था का निरीक्षण किया। इस दौरान निगम के चिकित्सा और स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर, स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर नरेंद्र बहिरवार, अतिरिक्त सहायक चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर विजय जोशी, डॉक्टर गोवर्धन नवखरे आदि उपस्थित थे। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने भी महिलाओं का अभिनंदन किया। महिलाओं के लिए विशेष टीकाकरण अभियान के लिए nagpur महानगर पालिका के 155 केंद्रों पर महिलाओं के टीकाकरण की व्यवस्था की गई। इन केंद्रों पर महिलाओं ने अच्छा प्रतिसाद दिया और उन्हें टीका लगाया गया। यदि परिवार के सहयोग से महिलाएं सुरक्षित है तो वे पूरे परिवार की बेहतर देखभाल कर सकती है और उनकी रक्षा कर सकती है। इस पहल को अच्छा प्रतिसाद देने के लिए महापौर दयाशंकर तिवारी ने सभी महिलाओं का अभिनंदन किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिवस के उपलक्ष्य में हनुमान नगर में शंकरराव भोयर के राशन दुकान के समक्ष राशन किट का वितरण विधायक मोहन मते के हाथों किया गया। कार्यक्रम में नगर सेवक रविंद्र भोयर, नगर सेविका उषा पैलट, प्रीति राजदूरकर, अरुण पापणकर, शंकरराव भोयर, अनिल लबाड़े, लोदासे जी, दिनेश देशमुख, दिलीप दुर्गे व बड़ी संख्या में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता एवं पदाधिकारी गण उपस्थित थे। शिवसेना मध्य nagpur का एक शिष्टमंडल शिवसेना मध्य nagpur के उप प्रमुख रमजानुल हक रमजानी के नेतृत्व में मध्य Nagpur व विशेषकर मोमिनपुरा प्रभाग में संजय गांधी निराधार अनुदान योजना व ऐसी अन्य योजनाओं में हो रही अनियमितताएं, अधिकतर लाभार्थियों की राशि लंबी समय से न मिलने, दलालों के माध्यम से बोगस काम होने, मृत्यु के बाद भी कई दिवंगत लोगों के पैसे बैंकों में लगातार आने तथा अन्य दूसरी शिकायतों को लेख तहसीलदार चैताली सावंत से उनके कार्यालय में मिला और उन्हें तमाम जरूरी सबूतों और संपूर्ण दस्तावेजों के साथ एक ज्ञापन पेश किया। शिष्टमंडल ने नागरिकों की परेशानियों को व्यक्त करते हुए उन्हें बताया कि दलालों और पटवारियों की मिली भगत से काम कराने वाले लोगों को अब राशि बंद होने के बाद अपनी गलती का एहसास हो रहा है, साथ ही तंगी का सामना करना पड़ रहा है। बोगस तरीके से होने वाले कार्यों पर अंकुश लगाने की मांग भी शिष्टमंडल ने की। तहसीलदार ने तमाम सूची व कागज पत्र देखने के बाद उचित कार्रवाई और कामकाज में बेहद सुधार लाने का आश्वासन दिया। शिष्टमंडल में आबिद अंसारी, मोहम्मद शकीफ, खलील यजदानी, हाजी तैयब सेठ, शेख बब्बू, शमसुद्दीन भुट्टो आदि शिवसैनिक उपस्थित थे। पूज्य समाधा आश्रम के तत्वावधान में परम पूज्य ब्रह्मलीन सद्गुरु स्वामी शिव भजन महाराज के सतासी जयंती महोत्सव उपलक्ष्य में तथा पूज्य सद्गुरु स्वामी नारायण भजन महाराज जी के आशिव चंद्र कुमार टेकचंदानी संयोजक ने बताया कि परम पूज्य सद्गुरु स्वामी शिवभजन महाराज का मानवीय सेवा का संदेश जयपुर फुट शिविर के रूप में समाधा आश्रम द्वारा जनमानस को दिया है। इस शिविर में तीन सौ छियासी दिव्यांग व्यक्तियों को कृत्रिम पैर, कैलीपर्स, बैसाखी व स्प्लिंट्स दिए गए। संयोजक बनाक चंद्र कुमार टेकचंदानी ने बताया कि परम पूज्य सद्गुरु स्वामी शिव भजन महाराज का मानवीय सेवा का संदेश जयपुर फुट शिविर के रूप में समाधा आश्रम द्वारा जनमानस को दिया है। वीरेंद्र कुकरेजा ने कहा कि पूज्य समाधा आश्रम की मानवीय सेवाएं पूरे नगर की जनता तक पहुंच रही है तथा इस जयपुर फूड शिविर द्वारा महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ से दिव्यांग व्यक्तियों ने लाभ लिया है। मंच संचालन व आभार प्रदर्शन श्रीमती नीलम ठकवानी ने किया। कार्यक्रम के सफलतार्थ समाधा आश्रम सेवा मंडल के सभी सेवाधारियों ने अथक प्रयास किए। आईसीएसआई के डब्ल्यूआईआरसी Nagpur चैप्टर ने आईसीएआई के राष्ट्रीय अध्यक्ष निहार जम्बूसरिया का सत्कार किया। वे यहाँ आईसीएआई की Nagpur शाखा की ओर से आयोजित टैक्स कॉन्क्लेव कार्यक्रम में सम्मिलित होने आए थे। आईसीएसआई की Nagpur शाखा की चेयरपर्सन सीएस खुशबू पसानी ने उन्हें आईसीएआई की Nagpur शाखा द्वारा की गई विभिन्न संयुक्त गतिविधियों से अवगत कराया। आईसीएआई की Nagpur शाखा के अध्यक्ष सीए साकेत बगड़िया ने उन्हें आईसीएसआई के Nagpur चैप्टर के नए उद्घाटन किए गए अतिरिक्त परिसर के बारे में जानकारी दी। सीए निहार जम्बूसरिया ने आईसीएसआई के Nagpur चैप्टर को उनके नए परिसर के लिए बधाई दी और Nagpur स्तर पर दोनों संस्थानों के बीच संबंधों की सराहना की। इस अवसर पर सीए मनीष गाड़िया, सीए रश्मि मिटकरी आदि उपस्थित थे।
शहर कांग्रेस क्रिश्चियन कम्युनिटी सेल के पदाधिकारियों की अगुवाई में ईसाई समाज के एक शिष्टमंडल ने Nagpur जिले के पालक मंत्री एवं राज्य ऊर्जा मंत्री डॉक्टर नितिन राउत से भेंट कर उन्हें एक ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में मांग की गई है कि आगामी Nagpur महानगर पालिका चुनाव में ईसाई समाज के काबिल उम्मीदवारों को कांग्रेस पार्टी की उम्मीदवारी दी जाए। प्रतिनिधिमंडल ने चर्चा के दौरान कहा कि ईसाई समाज के उम्मीदवार सिर्फ सर्वसाधारण वर्ग में ही चुनाव लड़ सकते हैं, इसलिए सर्वसाधारण वर्ग में उस वर्ग में आने वाले समाज के उम्मीदवारों को ही उम्मीदवारी दी जानी चाहिए, अन्यथा ईसाई समाज का उम्मीदवार पीछे रह जाता है तथा सर्वसाधारण वर्ग में अन्य समाज के व्यक्ति को उम्मीदवारी दी जाती है और ईसाई समाज के उम्मीदवार पर अन्याय होता है। महानगर पालिका के इतिहास को अगर देखा जाए तो कांग्रेस पार्टी ने ईसाई समाज के काबिल लोगों में से केवल गिने चुने लोगों को ही उम्मीदवारी दी है, जो कि सरासर अन्याय है। यह अन्याय मनपा चुनाव में तो भी दूर होना चाहिए और ईसाई समाज के प्रतिनिधियों को उम्मीदवारी दी जानी चाहिए। ज्ञापन सौंपते समय John Joseph, John Thomas, Vijay Fernandes आदि उपस्थित थे। सरकार के निर्देशानुसार Nagpur मनपा राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस के अवसर पर 21 से 28 सितंबर 2021 तक कृमिनाशक दिवस सप्ताह मना रही है। इस दौरान आशा कार्यकर्ताओं और आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं ने छोटे बच्चों में पेट की बीमारियों से बचाव के लिए कृमिनाशक गोलियां बांटी। बारिश के मौसम में होने वाली पेट की बीमारियों से बच्चों को बचाने के लिए यह एक महत्वपूर्ण अभियान है और इसे Nagpur के लोगों द्वारा लाभ उठाया जाना चाहिए। अपने बच्चों के स्वास्थ्य और सुरक्षा के लिए महापौर दयाशंकर तिवारी ने सभी पालकों से मिशन में सहयोग देने की अपील की। धंतोली जोन के बाबुलखेड़ा सिविल प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में राष्ट्रीय कृमिनाशक दिवस अभियान शुरू किया गया। इस अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी, चिकित्सा स्वास्थ्य समिति के अध्यक्ष महेश संजय महाजन के साथ धंतोली जोन अध्यक्षा वंदना भगत, निगम चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर, सहायक स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर नरेंद्र बहिरवार, सहायक चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर विजय जोशी, जोन स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर मेघा जैतवार, नोडल चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर मंजू वैद्य आदि मान्यवर मुख्य रूप से उपस्थित थे। अभियान में आशा वर्कर्स ने नागरिकों के घर जाकर कृमिनाशक गोलियां दी। महापौर ने Nagpur महानगर पालिका स्वास्थ्य विभाग का अभिनंदन किया। हाल ही में रेलवे सुरक्षा बल का सैंतीसवां स्थापना दिवस समारोह रिजर्व ग्राउंड मोतीबाग में संपन्न हुआ। इस कार्यक्रम में पंकज चूक, वरिष्ठ मंडल सुरक्षा आयुक्त, रेलवे सुरक्षा बल Nagpur के द्वारा ध्वजारोहण किया गया।
तथा सैंतीसवें स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में सभी को शुभकामनाएं दी गई। शुभकामना देते हुए वर्तमान परिवेश में रेलवे सुरक्षा बल के कार्य के दौरान उत्पन्न होने वाली समस्या का निराकरण करते हुए भविष्य में यात्री सुरक्षा को सर्वोपरि रखने के साथ ही आरोपियों को पकड़ने में एवं ई बीट एस्कॉर्ट ड्यूटी के तहत भविष्य में लागू करने होने वाले प्रकल्पों के संबंध में उपस्थित मान्यवरों को अवगत कराया गया। रेलवे सुरक्षा बल की छवि सुधारने के संबंध में संकल्प लिया गया। उपरांत रेलवे सुरक्षा बल बैरक मोतीबाग में सुरक्षा सम्मेलन लिया गया, जिसमें कुल बावन अधिकारी एवं रेलवे सुरक्षा बल के सदस्यगण उपस्थित थे। केवल वर्ष 2021 में ही घर से भागे हुए बिछड़े हुए कुल 18 बच्चों का रेस्क्यू रेलवे सुरक्षा बल द्वारा किया गया तथा फर्जी रेल ई टिकट बनाने वाले अवैध दलालों को पकड़ने हेतु चलाए गए अभियान में रेल अधिनियम के तहत अब तक कुल बहत्तर मामले दर्ज किए गए। भारत की स्वतंत्रता की 75वीं वर्षगांठ के अवसर पर पूरे देश में अमृत महोत्सव की गतिविधियों का आयोजन किया जा रहा है। इसलिए प्रत्येक विभाग को राज्य सरकार द्वारा निर्धारित प्रारूप के अनुसार कार्यक्रमों का आयोजन करना चाहिए और इस महोत्सव में हर विभाग को सक्रिय रूप से शामिल होना चाहिए। इस आशय का आह्वान Nagpur विभागीय आयुक्त प्राजक्ता लवंगारे वर्मा ने विभागीय आयुक्त कार्यालय में हुई बैठक में किया। बैठक में राज्य सरकार द्वारा निर्धारित प्रारूप का प्रस्तुतिकरण दिया गया। इस बैठक में जिला कलेक्टर विमला आर, जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर, पुलिस अधीक्षक ग्रामीण राकेश ओला, वनामती के निदेशक डॉक्टर माधवी खोड़े के अलावा Nagpur महानगर पालिका और जिला प्रशासन के विभिन्न विभागों के प्रमुख मौजूद रहे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 12 मार्च को साबरमती से आज़ादी का अमृत जयंती वर्ष घोषित किया था। इस बार विभिन्न विभागों द्वारा अब तक आयोजित कार्यक्रम की समीक्षा की गई। उन्होंने Nagpur मंडल में आयोजित होने वाले आगामी कार्यक्रमों और विभिन्न विभागों द्वारा किए जाने वाले दायित्वों की भी समीक्षा की। इस महोत्सव के दौरान Nagpur जिले में जिला परिषद के माध्यम से बड़ी संख्या में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। डेंगू की रोकथाम के उपायों के तहत महानगर पालिका द्वारा शहर में जोन स्तर पर सर्वे किया जा रहा है। शहर में 4234 घरों का सर्वे किया जा चुका है। डेंगू रोकथाम अभियान के तहत मनपा की स्वास्थ्य टीम द्वारा डेंगू पीड़ितों के आवास के आसपास के क्षेत्र में सर्वे कर आवश्यक कदम उठाए जा रहे हैं। मंगलवार को जोनल स्तर पर सर्वेक्षण के दौरान 113 घरों में डेंगू के लार्वा पाए गए। इसके अतिरिक्त 28 बुखार के मरीज मिले। सैंतीस लोगों के रक्त के नमूने लिए गए हैं। सर्वेक्षण के दौरान एक सौ सड़सठ घरों में लगे कूलर का निरीक्षण किया। इन कूलरों में मच्छर पाए गए। निगम की टीम द्वारा 17 कूलर खाली कराए गए। 75 कूलरों में एक प्रतिशत टेमीफॉस घोल, सड़सठ कूलरों में दो प्रतिशत डिफ्लूबेंजुरम टैबलेट दिए गए। साथ ही आठ कूलरों में गप्पी मछली छोड़ी गई ताकि पानी में मौजूद लार्वा का खात्मा हो सके। मनपा ने आह्वान किया है कि डेंगू रोकथाम कार्यक्रम के तहत प्रत्येक नागरिक इस बात का ध्यान रखे कि उनके घर के आसपास अथवा क्षेत्र में कहीं भी मच्छर न पनपे। डेंगू से संबंधित कोई भी हल्का लक्षण होने पर तुरंत डॉक्टर से सलाह ले। पश्चिम Nagpur की पांड्राबोड़ी अंबाजरी बस्ती को बसाकर तथा इसी क्षेत्र से पांच बार नगर सेवक मनपा में चुनकर आने वाले स्वर्गीय महादेवराव भोरकर की 102वीं जयंती हाल ही में पांड्राबोड़ी स्थित भगवान हनुमान मंदिर प्रांगण में श्रद्धा से अनेक कार्यकर्ताओं की उपस्थिति में मनाई गई। सर्वप्रथम उनके छायाचित्र पर उपस्थित कार्यकर्ताओं ने माल्यार्पण कर श्रद्धा से उन्हें विनम्र अभिवादन किया। सामाजिक कार्यकर्ता श्याम सोनेकर, खेमचंद पटले द्वारा आयोजित कार्यक्रम की अध्यक्षता कवि तन्हा नागपुरी ने की। समाजसेवी विलास भालेकर, संजय सरायकर, दादाराव सहारे, राजू पारोचे आदि ने अपने मनोगत में स्वर्गीय भोरकर के जीवनी पर मौलिक विचार में व्यक्त किए। उसी तरह अंत में अध्यक्षीय संबोधन में तन्हा नागपुरी ने कहा कि भोरकर झोपड़पट्टियों में रह रहे लोगों के पालक मंत्री थे और उनके मार्गदर्शन में ही झोपड़पट्टी यहाँ पर स्थापित हुई है, लेकिन रामनगर चौक पर पांड्राबोड़ी एवं हिल टॉप में आने जाने वाले मार्ग पर मुख्य स्वागत गेट उनके नाम का महानगर पालिका के महापौर तथा विधायक विकास ठाकरे फौरन बनाकर दे तो यही सच्ची श्रद्धांजलि उनके सम्मान में होगी। प्रास्ताविक भाषण खेमचंद पटले ने दिया एवं आभार श्याम सोनेकर ने माना। इस अवसर पर सर्वश्री युवराज शिव, नीलिमा दुपारे आदि मान्यवर कार्यकर्ता उपस्थित थे।
तो Nagpur हलचल में आज के लिए इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए। जो देता है flywheel aviation Academy.
जो देता है flywheel aviation academy.
Flywheel aviation academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel aviation academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree or diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.